हर किसे का कुश्रों को जानूब होगा मुझे भी आज जब आप से बात कर रहा हूं तो एक पुरानी घटना याद आती है और ये तब की बात है जब मैं युवा आवस्ता में ट्राइबल बेल्ट में एक वोलिंटर के रुप में काम करता था और कुछ समस्ताओं के साथ मिलकर के मैं उनसे काम कर लेता था तो एक बार एक समस्ता के साथ उनके लोगों के साथ नहीं बहार जाना था तो उनकी जीप में हम सब जाने वाले थे लेकिन वो जीप सुभे जब निकलना था उसी समय चली नहीं अब वो जंगलों में भटकते भटकते वो जीप भी ऐसी थी हम सब लोग लगे काफी कुछ कोशिश की धके मारे सब किया लेकिन गाड़ी चली नहीं आखिर कर साथ आठ बज गए तो फिर किसी एक मिकेनिक को बुला लिया उसने आकर के कुछ इदर उदर किया और दो मिनिट में तो ठिक कर दिया फिर उसको पूछा के तरे बैसे तो बड़े 20 रुपिया उस जमाने में 20 रुपे की कि में बहुत होती थी लेकिन हमारे एक साथी ने कह रहा है ने यार दो मिनिट का काम और तुम 20 रुपे मांग रह उसका जवाम मुझे आज भी प्रेड़ा देता है मेरे मन पर प्रभाव करता है उस अनुपर्ट मेकेनिक ने कहा साथ कि दो मिनिट का 20 रुपिया नहीं ले रहा हूं 20 साथ से काम करते करते मैंने जो स्कील मेरे में आई है जो अनुपर्व जुटाया है ये 20 रुपिया उसक है मैं समगता हूं यही होती है स्कील की ताकत स्कील आपके काम का ही नहीं आपके भी प्रतिभा को प्रभाव को प्रेरग बना देता है और साथियों यहां एक और चीज समझने बहुत जरूरी है कुछ लोग नौलेज और स्कील को लेकर के हमेशा कन्फूज में रहते हैं या कन्फूज पादा करते हैं ऐसे लोगों को मैं हमेशा एक छोटा सा उदार देता हूँ आप बुक्स में पढ़ सकते हैं यूटूब पर वीडियो देख सकते हैं कि साइकल कैसे चलाई जाती है साइकल पर कैसे बैठना है साइकल कैसी होती है कौन सा पुर्जा क्या काम करता है कहां हैंडल पकड़ना है कहां ब्रेक लगड़ा सब उसमें आपको वीडियो में भी देखेगा यह सब नौलेज है आपको नौलेज है इसलिए आप साइकल चला जाएंगे हैसा गयरंटी नहीं है लेकिन वास्तों में एक्च्वल में जब साइकल चलाना होता है तो स्कील की ज़रुद पड़ती है आपको इस खुद को दिरे दिरे आजाता है और फिर आप अपनी मस्ती में भी साइकल चलाते हैं चलते रहते कोई तकलिब नहीं होती है जैसे जैसे आपने इस कला को सीख लिया इस टैलेंट में आ गई स्कील आ गई आपको कभी दिमाग कपाना भी नहीं पड़ता है और इस फर्क को समझना साइसन से लेकर के समाज के हरस्तर पर बहुत जरूरी होता है आज भारत में नौलेज और स्कील दोनों में जो अंतर है उसे समझते हुए ही काम हो रहा है आज से पांच साल पहले आज के ही दिन स्कील इंडिया मिशन इसी सोच के साथ शुरू किया गया था इसका मकस्द यही था कि यूद को नौलेज के साथ ही स्कील भी मिले कौशल भी मिले इसके लिए देश भर में सेंकडो प्रधान मंतरी कौशल विकास केंदर खोले गए इडियाईज के संक्या बढ़ाई गई उनमें लाखों नई सीट जोड़ी गई इस दोरान पांच करोर से ज़्यादा लोगों को स्किल डेवलप्मेंट किया जा चुका है